Hey guys, welcome to the Reversible. So as you know very well, the uh, IOCL exam has been cancelled due to the protest of the farmer. So आज हम बात करेंगे इसमें जो एग्ज़ाम कैंसिल हो गया है, लेकिन इसमें कोई प्रॉब्लम वाली बात नहीं है। ये आपके लिए एक अच्छा अपॉर्चुनिटी है कि हमें थोड़ा पढ़ने को टाइम मिल गया है इसमें। तो आज हम डिस्कस करेंगे कि व्हाट uh, हमारा जो स्ट्रेटजी है वो क्या होने वाला है, uh, क्योंकि आपको पता है कि uh, uh, जो पिछली बार एग्ज़ाम हुआ था उसका कैसा पैटर्न था, जो लेवल था वो भी थोड़ा ज़्यादा हाई था। सो जो भी स्टूडेंट्स या कैंडिडेट एग्ज़ाम में अपेयर हुए थे, जिसमें से मोस्टली लोग जो है ओपी गुप्ता या फिर डॉक्टर राम प्रसाद को पढ़ के गए थे, सो उससे बहुत कम क्वेश्चन देखने को मिले। तो मैं इसमें बात करूंगा कि हमें क्या स्ट्रेटेजी फॉलो करनी चाहिए जिससे कि हम एग्ज़ाम में मैक्सिमम जो स्कोर कर सकते हैं। ठीक है, चलिए तो सबसे पहले हम सिलेबस की बात करते हैं। बहुत मोस्ट ऑफ द स्टूडेंट को पता ही नहीं होता सिलेबस क्या होता है, विदाउट सिलेबस वो कवर अप किए एग्ज़ाम में अपेयर हो जाते हैं। तो इसमें मैं आपको बताता हूँ, मैं पेन ले लेता हूँ पहले, एक मिनट। ओके, सो पहले हम इसमें जो है हमारा कंटेंट है, एक मिनट, <clears throat> पहले हम सिलेबस पे बात करेंगे, फिर नॉन टेक्निकल और टेक्निकल और what to strategy to follow them. Okay, so हम आगे बढ़ते हैं अब। चलिए, तो जो बेसिकली जो हमारा नॉन टेक का सिलेबस होता है वो ज़्यादा वाइडेस्ट नहीं होता है हमारा। ठीक है, इसमें बेसिकली हमें क्या होता है, छोटा सा इंग्लिश का पोर्शन होता है, एप्टीट्यूड, एनालिटिकल रीजनिंग और जनरल अवेयरनेस। इंग्लिश में हमें इंग्लिश का जो मोस्टली सिलेबस आता है जो एग्ज़ाम में पूछे जाते हैं वो पहले तो होता है आर्टिकल्स, जो बहुत बेसिक होता है, आर्टिकल, प्रीपोजिशन, सिनोनियम, साइनो और आइंटो, एंटो और स्पेलिंग करेक्शन। एक और होता है पैसेज, तो पैसेज इसमें इंक्लूड नहीं है, बट आपको पैसेज भी पढ़ के जाना है। पैसेज काफ़ी टाइम में पूछा जाता है। और हमें ठीक है, अभी तुम बात करेंगे कि उन सबको हम कैसे अटैम्प्ट करें। फिलहाल हम सिलेबस देख लेते हैं। क्वांटिटेटिव एप्टीट्यूड में algebra, average, calendar, percentage, profit loss, simplification, time and work, time speed, distance, बस इतना ही पूछा जाता है। एडवांस मैथ करने की ज़रूरत नहीं है। एनालिटिकल की बात करें तो एनालिटिकल रीजनिंग में जो हमारा जो क्वेश्चन आता है, analogy, blood relation, coding, decoding, direction, odd odd man out, series और रीअरेंजमेंट।
और जो हमारा जनरल अवेयरनेस का जो क्वेश्चन होता है वो उसमें तो आपको पता ही है, पूरा चीज़ कवर अप होता है, जैसे history of India, Indian geography, world geography, current events, personalities in news, relation between India and neighbouring countries, sports in general, current happening in the world and common abbreviation and environment science and pollution. So इस पे बेसिकली जो हमारा जो क्वेश्चन है वो बनाए जाते हैं, ठीक है। आगे हम बात करते हैं इसमें बुक्स के बारे में। तो बुक्स हम क्या फॉलो करो करें, तो बेसिकली जो इंग्लिश की जो बुक है मैं प्रीफर जो करता हूँ वो मैं आपको बताता हूँ। मैं मतलब जनरली मैं नीतू सिंह की बुक यूज़ करता हूँ इंग्लिश का, जो एसएससी पॉइंट ऑफ व्यू से होता है, बट हमें उसमें जो एक्सप्लेनेशन है वो बहुत अच्छा है। तो आप अगर जो ये जो टॉपिक मैंने आपको बताएँ आर्टिकल वगैरह, तो इससे अगर जो आप उससे कवर अप कर लेते हैं तो आपका जो बेसिक है वो बहुत अच्छा हो जाएगा, ठीक है। और मैथ, मैथ के लिए अगर जो हम बात करें तो मैथ तो most of the candidate YouTube से ही पढ़ लेते हैं, तो ऐसा करना नहीं है। मतलब हाँ, आप बेसिक वगैरह पढ़ लेते हो, लेकिन आपको प्रैक्टिस भी करनी है मैथ की। सो, अगर जो मैं बेसिक मतलब बुक बताऊं तो आप सागिर अहमद की बुक यूज़ कर सकते हो। उसमें क्या है, मैंने काफ़ी एग्ज़ाम दिए तो उसमें मैंने नोटिस किया है कि बिल्कुल सेम क्वेश्चन उठ करके उसमें से आए थे और बस डिजिट चेंज था। तो उसमें एक ही क्वेश्चन काफ़ी टाइम रिपीटेड है, तो वो चीज़ अगर जो आप कर लेते तो उससे आपका कंप्लीट हो जाएगा। करंट अफेयर की बात करें तो एक माइका की एक पीडीएफ आती है जो महिंद्रा महिंद्रा मतलब पब्लिकेशन की है, तो उससे आप कर सकते हैं। माइका की ये करंट अफेयर आती है पर मंथ की, तो एक मंथ में आपको बस जो एमसीक्यू है उसको अटैम्प्ट करना है। वो काफ़ी ज़्यादा पेजेस के होते हैं, तो आपको जो लास्ट के एमसीक्यू जो क्वेश्चन होते हैं उसको आपको अटैम्प्ट करने हैं, उसमें आपका करंट अफेयर कवर कवर अप हो जाएगा। आपको वन डे सिंगल डे जो करंट अफेयर हम डेली पढ़ते हैं वो पढ़ने की ज़रूरत नहीं है, आप मंथली करंट अफेयर लीजिए, क्योंकि अगर जब डेली करंट अफेयर अगर जो बीस बीस आप कवर अप करेंगे तो काफ़ी ज़्यादा हो जाता है और लास्ट में प्रिपेयर कर नहीं पाते उसको। तो मंथली आप जो इम्पोर्टेंट है उसको आप आ, करके जाएँ, ठीक है। अच्छा, जनरल अवेयरनेस की बात करें तो एक छोटी सी बुक आती है, आप लूसेंट यूज़ कर सकते हैं या फिर आप यूट्यूब वगैरह से भी पढ़ सकते हैं, ठीक है। चलिए आगे बात करते हैं अगर जो हम टेक्निकल की, तो टेक्निकल में बहुत से बंदे क्या करते हैं, ओपी गुप्ता मोटी सी बुक है इतना, उसको लेकर के बैठ जाते हैं। इसलिए टेक्निकल की उतनी नॉलेज नहीं होती है, लेकिन फिर भी उसको क्या करते हैं, रटने लगते हैं, इसका आंसर ये होगा, उसका आंसर ये होगा। ऐसे नहीं करना, ऐसे एग्ज़ाम क्लियर नहीं होता है, ठीक है। जो IOCL का जो पैटर्न होता है हमेशा एग्ज़ाम को कंडक्ट करवाने का, उनका कोई ऐसा नहीं होता कि आप अगर जो कोई चीज़ रट के चले गए तो वो एग्ज़ाम में आ जाएगा, ऐसा नहीं है। उसका हमेशा से यही क्वेश्चन रहता है कि बिल्कुल वो ना आ, मतलब कॉन्सेप्ट पे वो ज़्यादा ध्यान देता है। अगर जो मैं जॉब की बात करूँ तो अगर जो आप अप्रेंटिस का एग्ज़ाम दे के देना चाहते हैं तो ओ पी गुप्ता इनफ है, उसको आप पढ़ के जा सकते हो, उसमें से आ जाएंगे आपको डायरेक्ट क्वेश्चन और आप इजीली उसको क्रैक भी कर सकते हैं। सो, अगर जो मैं जॉब की बात करूँ तो वो क्या करता है, वो कॉन्सेप्चुअल क्वेश्चन पूछता है, जैसे कि आपको एक क्वेश्चन देगा, स्टेटमेंट स्टेटमेंट दे दिया, उसके बाद उसमें से बोलेगा कि तीन स्टेटमेंट हमने आपको दिए हैं और इनमें से बताइए कि कौन से स्टेटमेंट ट्रू है और कौन से स्टेटमेंट फॉल्स है। तो ये सब क्वेश्चन आपको ओपी गुप्ता या राम प्रसाद में आपको देखने को नहीं मिलेगा। अगर जो आप बुक्स वगैरह पढ़ते हैं, मैं तो यही आपको सजेस्ट करता हूँ कि आप बुक पे ज़्यादा ध्यान दें, ना कि एमसीक्यू बुक्स पे, ठीक है। तो अभी मैं आपको बताता हूँ कि आपको एक्चुअल में पढ़ना क्या है बुक में, ठीक है। अभी देखिए आपको एक बेसिक सा बुक है, आप गवानी की बुक उठाइए, ज़्यादा हाई लेवल की बुक उठाने की ज़रूरत नहीं है, ठीक है। आप गवानी की बुक लीजिए और उसमें से पहले तो यूनिट ऑपरेशन वन है एक बुक, यूनिट ऑपरेशन वन को अच्छी तरीके से कवर अप कीजिए, ठीक है। उसमें आपका फ्लूइड मैकेनिक्स और मैकेनिकल ऑपरेशन और ट्रांसपोर्टेशन ऑफ द फ्लूइड मिल जाएगा उसके अंदर टॉपिक, उसको आप अच्छी तरीके से पढ़िए, वो कंप्लीट कीजिए। कंप्लीट करने के बाद मैं बेसिक बता रहा हूँ पहले, ठीक है। कंप्लीट जब ये हो जाए तब आपको क्या करना है, फिर उठाना है मास ट्रांसफ़र की बुक आती है उनकी, के गवानी की, वो बुक उठानी है। उसमें से भी मैं आपको बता रहा हूँ क्या क्या पढ़ना है। डिफ्यूज़न को बिल्कुल नहीं पढ़ना है, डिफ्यूज़न नहीं पूछता है कोई भी, ठीक है। डिफ्यूज़न में पढ़ना भी है तो मैं बता रहा हूँ आपको क्या पढ़ना है। उसमें सिर्फ आपको यूनिट याद कर लेनी है, ठीक है, कि जैसे कि मोलर फ्लक्स की यूनिट क्या होती है, फिक्स लॉ ऑफ डिफ्यूज़न होती है, उसमें जो डीएबी होती है, जो कोफिशिएंट, उनकी यूनिट क्या होती है, ठीक है। और ये हो गया आपका। उसके बाद आपको सीधे जाना है डिस्टिलेशन पे। डिस्टिलेशन में आपको रिफ्लक्स की अच्छी नॉलेज होना चाहिए कि रिफ्लक्स क्या होता है, व्हाट इज़ रिफ्लक्स, उसमें टोटल, मिनिमम, मैक्सिमम और ऑप्टिमम रिफ्लक्स क्या होता है। साथ ही साथ रिफ्लक्स के बढ़ने से या कम होने से डिस्टिलेशन कॉलम पर क्या इफेक्ट पड़ता है, कंडेंसर की ड्यूटी पे क्या इफेक्ट पड़ता है, रिबॉयलर की ड्यूटी पे क्या इफेक्ट पड़ता है, ठीक है। हमारा जो कॉस्ट है ऑपरेशन का वो कैसा बढ़ जाएगा या कम हो जाएगा। और उसके बाद ट्रेज, ट्रेज में आपको sieve tray, bubble cap tray और वेल्व ट्रे, इन तीनों पे मैंने वीडियो ऑलरेडी बना चुका और काफ़ी अच्छे से मैंने एक्सप्लेन भी किया, तो उसको आप वो वीडियो को आप देख सकते हैं, ठीक है। उसके बारे में पढ़ना है। उसके बाद डिस्टिलेशन में जो आपका रहेगा कि सिंपल डिस्टिलेशन, फ्रैक्शनेशन डिस्टिलेशन आप पढ़ लीजिए, ठीक है। उनमें कैसे किस तरीके से फीड जाता है, कहाँ से मतलब ऊपर से क्या निकलता है, नीचे से क्या निकलता है, तो आपको ये सब पता होनी चाहिए अच्छी अच्छी तरह। ज़्यादा मतलब कोई एडवांस नहीं पढ़ना है, बस बेसिक आपको नॉलेज होना चाहिए, ठीक है। उसके बाद आपको डिस्टिलेशन हमारा कंप्लीट हो गया, बस मास ट्रांसफ़र से आपका डिस्टिलेशन मतलब अच्छा होना चाहिए, ठीक है। आप इवापोरेटर इवापोरेशन भी पढ़ सकते हैं उसमें, ठीक है। और बस इसमें दो ही चीज़ आप पढ़ें तो ये इनफ होगा। हीट ट्रांसफ़र भी, हीट ट्रांसफ़र की अगर जो हम बात करते हैं तो Newton's law of cooling, Fourier's equation जो हो गया, Newton's law of coolings, Stefan Boltzmann law, इन सब की जितने भी यूनिट्स होते हैं उसको आपको याद होने चाहिए। मतलब इक्वेशन अगर जो आपको याद होगा तो आप यूनि, यूनिट ऑलरेडी ड्राइव कर सकते हैं इसके ईजिली, ठीक है। ये चीज़ हो गए, ठीक है। अभी मैं आपको बेसिक बता रहा हूँ, लेकिन एक्चुअल में एग्ज़ाम कैसा पैटर्न पूछता है वो मैं आपको बताऊंगा। पहले <clears throat> हम बुक की बात कर रहे हैं, ठीक है, कि हमको पढ़ना क्या चीज़ है, मतलब बेसिक नॉलेज क्या होनी चाहिए, मैं, मैं वो आपको पहले बता रहा हूँ। अगर अच्छा, थर्ड पॉइंट है हमारा मैकेनिकल ऑपरेशन। मैकेनिकल ऑपरेशन में आपको सारे जितने भी है, जैसे कि बॉल मिल, तो बॉल मिल किस प्रिंसिपल पर काम करता है, क्या उसके जैसे कि इम्पैक्ट पे काम करता है, तो आपको पता होना चाहिए, ठीक है। बॉल मिल होता है उसमें बैफल्स लगे होते हैं, तो वो हॉरिजॉन्टल होते हैं या फिर वर्टिकल होते हैं या होते ही नहीं है, तो इसकी नॉलेज होनी चाहिए। मतलब तो ये सब ना अगर जो आप ओपी गुप्ता वगैरह में आप देखोगे तो आपको डायरेक्ट नहीं मिलेगा, और जो आप अगर जो आप देख भी लेते हो तो वो आपको याद रहो रखोगे उस टाइम और फिर एग्ज़ाम के टाइम भूल जाओगे। तो हमें एमसीक्यू से बुक से नहीं पढ़ना, वो रटना नहीं है, वो नहीं याद होता है, मुझे पता है वो थोड़ी देर तक याद होता है फिर हम भूल जाते हैं, ठीक है। उसके बाद हमें हमें क्या करना है, आ, उसमें मैकेनिकल ऑपरेशन में ये हो गया, ठीक है। उसके बाद हम पढ़ेंगे इसमें फिल्ट्रे फिल्ट्रेशन, जो भी फिल्ट्रेशन हम यूज़ करते हैं, ठीक है। तो फिल्ट्रेशन मीडियम स्क्रीनिंग वगैरह उन सब का हमें पता होना चाहिए, कौन कौन से मतलब सॉलिड को लिक्विड से, मतलब लिक्विड में से जो भी कोई सॉलिड पार्टिकल उससे रिमूव करने के लिए हम कौन सा फ़िल्टर यूज़ करेंगे, वो आपको पता होनी चाहिए, बेसिक नॉलेज, ठीक है। उससे ज़्यादा नहीं पूछेगा आपको एग्ज़ाम में, ठीक है। अच्छा, अब आते हैं हम एफ एम में। एफ एम में हम बात करेंगे फ्लूइड मैकेनिक्स की। फ्लूइड मैकेनिक्स में जो हमारा मेन हमारा फोकस होता है वो है पंप के ऊपर होता है। पंप में हम क्या पढ़ेंगे, सेंट्रीफ्यूगल पंप। बस सेंट्रीफ्यूगल पंप हमें ये नहीं पढ़ना है कि पंप होता है उसको हम एनर्जी देते हैं वो ट्रांसपोर्ट हो जाता है, वो सफिशिएंट नहीं है। उसमें आप सेंट्रीफ्यूगल पंप में कौन-कौन से पार्ट्स से लेकर के हर चीज़ तक आपको पढ़ना है, क्या क्या पार्ट लगा होता है, मैकेनिकल सील होता है, मोटर होता है, बेयरिंग्स होते हैं, क्या इनका पर्पज़ है, इम्पेलर कितने टाइप के होते हैं, कौन सा इम्पेलर लगाने पे पंप पे क्या इफ़ेक्ट पड़ेगा, ठीक है। उसके बाद केसिंग कितने टाइप की होती है, फ्लो ऑफ डायरेक्शन कैसा होता है, उसके बाद एसओपी मतलब उसको चलाते कैसे, स्टैंडर्ड ऑपरेटिंग प्रोसीजर भी आपको पता होना चाहिए, ठीक है, कि ये किस तरीके से हम इसको चलाते चलाते टाइम हमें क्या क्या सावधानियाँ बरतनी चाहिए उस टाइम, ठीक है, उस सेफ्टी पॉइंट ऑफ व्यू से हम उसमें क्या देखेंगे। तो ये सब एक चीज़ें हैं जो कि आपको पता होनी चाहिए। उसके बाद पंप में प्राइमिंग, जैसे मैंने प्राइमिंग क्या होता है, कैविटेशन क्या होता है। कैविटेशन के बस आपको नॉर्मल नॉलेज नहीं रखना है कि भाई जो भी हमारा सक्शन का प्रेशर है वो वेपर प्रेशर से कम हो जाएगा तो हमारा वो हो जाएगा, कैविटेशन हो जाएगा, ऐसे नहीं पढ़ना है, ठीक है। हमको आपको समझना होगा कि कैसे कैसे इफ़ेक्ट आते हैं, कैसे कैसे प्रॉब्लम्स आती है। तो जिन बच्चों ने मतलब कैंडिडेट ने अगर जो अप्रेंटिस वगैरह किया है तो उनको तो पता होगा, लेकिन जो नहीं है वो अच्छी तरीके से आप वीडियो वगैरह देख सकते हो यूट्यूब पे, क्योंकि बुक में तो आपको इतने ट्रबल शूटिंग तो नहीं मिलेगा, लेकिन एग्ज़ाम में क्वेश्चन ज़रूर पूछ लेगा, क्योंकि जो ये वैकेंसी IOCL की वो एक्सपीरियंस बेसिस पे, तो वो पूछे पूछेगा ज़रूर। पंप तो उनका फेवरेट सब्जेक्ट होता है, वो पूछता है। दूसरा बात है रेसिप्रोकेटिंग पंप। रेसिप्रोकेटिंग पंप में जैसे कि आपको पता है reciprocating pump positive displacement type of pump है, तो इसमें भी दो पंप होते हैं, rotary pump, reciprocating pump. Reciprocating में भी फिर कितने टाइप होते हैं, दो तीन टाइप होते हैं, पिस्टन, प्लंजर पंप, और रोटरी में भी गियर, तो मोनो पंप, तो ऐसे बहुत सारी चीज़ें। तो आपको एक एक का पंप का जितने भी पंप होते हैं बहुत डीपली नॉलेज होनी चाहिए। मैं बेसिक नहीं बात करूँगा, बिल्कुल डीपली नॉलेज होना चाहिए। हाँ, डीपली का मतलब ये नहीं कि आप इक्वेशन निकाल रहे, परफॉर्मेंस उसका कैलकुलेट कर रहे, कैलकुलेशन से बिल्कुल दूर रहना है, ठीक है, ये सब नहीं पूछेगा। उसके बाद आपको जितने भी, ये मैंने एक पॉइंट लिखा है यहाँ पे कि ऑल यूनिट रिव्यू, मतलब रिफाइनरी में जितने भी यूनिट होते हैं, जैसे कि एफसीसी, तो एफसीसी यूनिट में कौन सा कैटलिस्ट डलता है, कितना टेम्परेचर होता है, कितना प्रेशर होता है, और फीड क्या यूज़ करते हैं। मैंने क्या क्या बताया, फीड क्या यूज़ करते हैं, टेम्परेचर कितना होता है, प्रेशर कितना होता है, और कौन सा कैटलिस्ट यूज़ करते हैं, ठीक है। ये चार पॉइंट तो आपका पता होना चाहिए, क्योंकि पिछले बार भी जो एग्ज़ाम पूछा गया है वो इसी से पूछा गया है। जैसे विस ब्रेकिंग क्या होता है, कितने टेम्परेचर पे होता है, तो ये सब आप अगर जो यूनिट में विजिट किए होंगे तो आपको पता होगा, ठीक है। इतना तो नॉलेज रखना पड़ेगा आपको। अगर जो आप यूनिट की रिव्यू ही बहुत अच्छी तरीके से करके चले जाते हैं तो आप अगर जो बुक अच्छे से कवर अप नहीं भी होता तब भी आप एक अच्छा स्कोर कर सकते हो, ठीक है। तो ये था हमारा टेक्निकल का पोर्शन। अब रह गई बात कि इसमें जो है आपको हम्म। आपको वो करना कैसे है? तो देखिए मैं जैसे मैं मैथ की जैसे मैंने बुक बताया सगीर अहमद का, तो उसमें क्या करना है आपको स्टार्टिंग के ना बस चालीस क्वेश्चन करने, ठीक है। जो जो मैंने पॉइंट आपको बताए मैथ में, उस सिर्फ चालीस क्वेश्चन का आपको प्रैक्टिस मारनी है, ठीक है। चालीस क्वेश्चन वो हो गए, सब में से चालीस चालीस क्वेश्चन करने, चालीस नहीं तो तीस भी कर लेते हो तो भी बहुत है, तीस क्वेश्चन करने, ठीक है। उसके बाद ये तो बहुत इंपॉर्टेंट टर्म है कि टेक्निकल में मैंने बताया कि यूनिट की सारे रिव्यू होने चाहिए। हाइड्रो प्रोसेसिंग जैसे है तो उसमें क्या-क्या होते हैं, हाइड्रो प्रोसेसिंग जैसे हाइड्रो क्रैकिंग होता है, हाइड्रो ट्रीटिंग होता है, हाइड्रो डिसल्फराइजेशन होता है, उसमें कौन सी कैटलिस्ट यूज़ करते हैं, वो कैटलिस्ट किस तरीके मतलब क्या इम्पैक्ट करते हैं। और सी आर ई में भी आपको थोड़ा सा ना ऑर्डर ऑफ रिएक्शन पता होना चाहिए और मोलिकुलरिटी पता होना चाहिए, ऑर्डर ऑफ रिएक्शन कैसे फाइंड आउट करते हैं, रेनॉल्ड्स नंबर पता होना चाहिए, नसेल्ट नंबर पता होना चाहिए, कैसे कैलकुलेट करते हैं, उस पर न्यूमेरिकल आ सकते हैं। एल एम टी डी का अच्छा नॉलेज होना चाहिए आपको, एल एम टी डी क्या होता है और ए एम टी डी क्या होता है। पिछले बार क्वेश्चन ए एम टी डी से आया था, एल एम टी डी से नहीं आया था। अब सब बंदे क्या किए थे, एल एम टी डी पढ़ के गए थे, क्वेश्चन पूछ ले ए एम टी डी से। तो ये सब आपको पता होना चाहिए कि हम किसका इस्तेमाल कब करें, ठीक है, एल एम टी डी का इस्तेमाल क्यों करते हैं ये भी पता होना चाहिए। तो ये चीज़ अगर जो मैंने अभी आपको बोला, मैंने लिखा नहीं इसलिए, अगर जो आप वीडियो को अच्छी तरह से सुने होंगे, इतना चीज़ आपका क्लियर है तो एक अच्छा आप स्कोर कर सकते हो। दूसरी बात, आपका स्पीड अच्छा होना चाहिए, मॉक टेस्ट वगैरह आप लगा सकते हैं। तो अभी जो एग्ज़ाम कंडक्ट करवाने वाला है वो होगा तो दिसंबर में ही अप्रोक्स, मतलब जितने भी चांसेस हैं, तो दस दिन या एक दो हफ्ते के अंदर जैसे ही प्रोटेस्ट ख़त्म होता है वो रिकंडक्ट ये एग्ज़ाम को, मतलब रिशेड्यूल करके वो कंडक्ट करवा देंगे। तो ये ये सब था फ्रेंड, आप ये स्ट्रेटेजी को यूज़ कर सकते हैं आपका अपना प्रिपरेशन को बूस्टअप करने के लिए। सो कोई भी प्रॉब्लम होता है तो आप मुझे कमेंट कर सकते हैं। और thank you so much friend, जो हमारा चैनल है वो वन थाउजेंड प्लस सब्सक्राइबर हो चुके हैं, तो आप इसी तरीके से जुड़े रहें और अपना सपोर्ट हमेशा बनाए रहें ताकि मैं भी अच्छे अच्छे वीडियो आपके लिए लेकर आ सकूं। Okay, bye bye, thank you.